श्रमार क्या पति अधे हैं अधे मलव बताएंगे कि केले के पते में खाना खाने से हमें क्या बेनिफिक होता है और केले की पीड़े का क्या मयाथ हूए बहुत सरे जो मयथ्या आपको वीडियो मालों पड़ेएगा तो वीडियो आप शिरू से लेकर एंड तक दरूर देखेगा आपको बहुत सारी ग्यान वर्दत बाते आपको इस वेगियों वेविलर लिए तो अचाहनची आपको ये बताएंगे कि केले के पते का मा तो एस्टरोजी में क्या है आप में बहुत तरह भीडियो देखे होंगे यूटूब पर जहाँ पर डॉक्तर बता रहे हैं कि बाई केले के पते में क्यों खाना चाहिए तो हमरे मेरे वेल्स से रिलिटेट है पर हमें आपर बात कर रहे हैं जूतिश का एस पाते हैं तो जिवतिश के हिसाब से क्या फाइदे हो सकते हैं? नमस्ते. देखे केले का पत्ते का मात है. तो सानर से चबवा है. और उसकी उर्जाज रहा है. उससे हेल्थ के साथ में, आईरवेदिक में भी, और साथ के मुग, जो साथ के मुग जो इंडिया के साथ के मुग हैं, वो जाइदा करके केले का उप्योग करके उप्योग करते हैं, जैसे खाने में केला खा लिया है, या केला कच्छा केला को उप्योग कर लिया, केले के पत्ते को उप्योग कर लिया, तो यह बहुत मैट वह है और उसको अगर मैं एस्टोलजी के लिए कनेक्ट करता हूँ तो जैसे किसी लड़की के साधी नहीं हो रही है किसी के वह नहीं हो रहा है तो हम उसे केले के जार की पूझा करने के लिए बोलते है यह इक उपाय के तोर पे हम बोलते है केले के जार की पूझा आप करते हो तो उसके अंदर आपको उसका बेनिफिट साधी के लिए देखने को मिलता है या अप में जीवन के अंदर या रहा की जीवन में को unhealthy प्रош्प्लिम्स होते है तो केले के जार की पूझा करने से भी आपको फायदा मिलता है क्यों ऐसा केले का जो जाड है वो अगर अगर करेकर उसको ग्रह के साथ कनक्ट करता है तो यहाँ पे जुपी्टर मतलब गुरु जो ग्रह है वे उनका वहाँ पे connection है बग्राण की बात करें के तो विष्भूजी की वहाँ पे connect होते है तो विष्णु जी केले के पत्ते की पूजा करने मिदलब एक विष्णु जी की पूजा करने बराबर हो जाता है So अगर आप केले के पत्ते को अभी जैसे मैंने बताया कि कोई लड़के की साधी में हो रही है तो लड़की के लिए, कूली के अंदर पती को अगर देखना है तो हमें गुरु को देखना पड़ता है ब्रेशौती को देखना पड़ता है कि उसके कुंड़ी में काप इसका बोजिशन है और उसके बेस पे हम उसको उपाई बताते हैं जैसे आप जेम्स टूरे में सिभी से बेख सकते है गुरू का अपाइ लिकिन सर्वर और सबीर ने है तो यह को亞ले पेड के पूजा करेस्थ यह सबसे आन उपाई माना जाएगा किसी को मन्सु आप कैली की पूजा करने के लिए बूलते है क्योंकि गुरु को जहां जहां भी इंपेक्ट आपकी लाइफ में हो रहा है वहाँ वह केले का पत्ता या केले का जार की पूर्जा का रुपाय आपको बेनिफिट देगा अब यहां सवाल आता है कि पती का सो पती से हमने केले के जार को कनेक कर दिया है गुरु से और गुरु से केले के जार को कनेक कर दिया तो फिर क्या हम इस केले के जार के पत्ते को या केले के जार को क्या हम सभी के लिए यूज नहीं कर सकते क्या सभी के ग्रल को ठीक नहीं कर सकते तो अगर लड़की की साधी के लिए का एक रेमिडिंस के तोर पर सिमित नौ रखते हुए हम इसको आज आपको ददाते हैं आप उसको सभी नेविस का इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे के केले के पत्ता है उसका अगर आप उसमें रोज खाना काते हैं तो केले के पत्ते की उर्जे आपको प्राप्त होती है अब केले के पत्ते के अंदर एक गुरु की उर्जा है जैसे जार में गुरु की उर्जा है वैसे पत्ते में भी गुरु की उर्जा है nutricious है उसमें खाना खाने से आपको उसका nutricious power जो है वो आपके खाने के अंदर और मिलावत हो जाती है और आपकी उर्जा बढ़ जाती है nutricious value आपकी बढ़ जाती है इसीवे ड़क्टर में भी इसको या अईरुवधिक में भी इसको जारा करके माना गया है दूसरे digestion issues होता है वो भी इस पत्ते पे खाना खाने से सौन होता है so ये मेरा ये मानना है कि हबर पहले के जमाने में आपने देखा है गए जब थाली नहीं थी, स्टील नहीं था, बर्तन नहीं थी तो हम केले के प्त्ते पे ही खाने काते है रहे उसकी वज़य से क्योंकि केले का प्त्त्य या केले का जार जो है वे गुरू के साथ कनेक्टर है गुरू कंली के अंदर 5 से 7 बायो को अधिपत्तित वे धिकाता है मितलब अगर मैं उनली का बारा बाव पकरता हूँ तो बारा बाव में शनी एंड गुरू ये मैग्जिमन बाव के रूलिंग प्लानेट है जिसको कारत तत्व निल जाता है जिसका उड़े प्रभुत्वय रखते हैं उस बाव को रिलेटेड जैसे गुरू की बाद करें तो दूसरा बाव जिसके अंदर भन बाव और कुपम बाव पांचवे बाव संतान का बाव जिसका गुरू अर्धित्व करता है साटवे बाव के अंदर पती को गुरू कनेक करता है नौवे बाव के अंदर देर्मा और बाग्य को कनेक करता है और पांचवे बाव में पढ़ाई, नवे बाव में पढ़ाई को भी गुरु विद्या या मैनेच को भी गुरु कनेक करता है ग्यारवे वाव में अगर बात करते हैं, तो ग्यारवे वाव में गुरू को जो कहरा करते हैं, वे मैंग्जिमें, हम बात करें, तो वहाँ पे आपके बर्व बाई बरहन के लिए उसको जोड़ा जाता है, दस्वी वाव में गुरू का कहरा करते हैं, जो मैलेज को बात करते ह तो दश्वार भाव आमारे बिजनेस को कनेक करता है कुनली के इसाब से तो जो बिजनेस है उसके अंदर मेरेज की जरूत होती है वोगे गुरू को कनेक करता है तो अगर मैं बात करो को गुरू का पाँच भाव गुरू के पवित्वे में है तो कुली के अंदर अगर शनी बागी के जो धाव बेचे वे भाव के अंदर भी शनी मैंग्जिमम कनेक करता है तो अगर दोव प्लानेट अगर आपके कुली के बारे भाव को मैंग्जिमम कनेक कर रहा है और ये देने ग्रह अगर आपके किसी भी तरह खराम है तो आप सोचो आपके management कुली के ग्रह जो है बाओ है वे आपके damage हो जाते है तो जैसे गुरू करा दे गया तो आपके कुटम के साथ में relation करा भी जाते है दन बाओ तो दन का कारक है तो दन में दिक्कते आ जाती है संतान के साथ problem होता है पढ़ाई में problems होता है पती के साथ में तकलिफ होता है तना होता है फिर बेरदाई बेन के साथ में अच्छा में होता है बिसनेस के अंबर पूरा knowledge नहाने के विज़े से बिसनेस से में चलता है तो आप सोचो इतने डाओ को गुरू कनेक करता है उसकी सरर पद्दती अगर आपने रोज केले के पत्ते के उपर खाना खाना चानू कर दिवा तो गुरू अकर कुणली कटीक हो गया अगर की नुट्रेसिस वैली भी बर जाती है आपके अंबर वो जो एनर्जी है वो भी बर जाती है जो गुरू के लिए सौट के अंबर तो केला जादा होता है इसलिए केला खाते है वैसा नहीं है उनको वे चीज का मात्र समझ भूए आ रहा है इसलिए वो खाते है आज कर आपने देखा होगा के बैक्जिने मंबर पहले तो ऐसा था कासा में खाना खाया एक जाता था तो क्यों कासा के दातू के अंदर खाना कहते था उसके वैल्यू जो है वो हमें मिलती थी इसलिए कासा को हम लियूज करते है उसके बाद है वो उसकी जगा पे पितल ले लिया पित्तल में खाना कहते है वे भी nutritious value है इसलिए अच्छा है था सबसे पहले जब दातों नहीं दिन नहीं दिनी थी तभी हमें मिट्टी में खाना कहते थे मिट्टी के बरतन में खाना पकाते थे मिट्टी में खाना कहते थे तो वो जो खाना खाती थी हम तो खाना किसमे खाते हैं वह बहनातो है और वह जो मातो है न इसका value आपके खाने के अंदर addition होती है और वह आपको मिन्ती है अब आज की बात करें तो आपने वह सब चीजों को छोड़ते होए steel के अंदर steel का क%, नहीं है उसका कोई value, notations, मैं, हाँ नहीं होता है फिर हम कागच कि या थर्ववकल की प्लेट में खामाइकार लग चालो कर दिया और आपने देखा हुआ होगा के कागच के अंदेर हम खामा काते हैं मतलब खाना अजिक भार अब जाते हो तो आप में सेव पूरी कालू हुआ है अब में इसे कोई भी चीज कागच की एस प्लेट के तौर पे नूस पेपर के उपर बना के हमें दोएते हैं कुछ भी खाना अब आपको पता है कि नूस पेपर या तो कोई भी मैगजीन का पेटर के उपर बना के वो क्या खरीत ली जाता है मैयाद के लिए सुबह सुबह उसने नूस पेपर लिया है कि जिसको पेपर खाने दोता है हनारे गर के अंदर जो पस्ती है जो हम पस्ती के तार पे दे देते हैं हमारा जो नूस पेपर गर में आते है वो पस्ती के अंदर कितनी डेस लगी है वो हमने पस्ती के तरफे दिल दिया वो पस्ती के पास आता है वहां से वो थोक में खरीदते है और उसको क्या वो पानी से दो सकते है नहीं दो सकते है और उसी को वो युनुस करते है हमें खाना देने के लिए तो अब सोच लिजे क्या valuations हमें खाने के अंदर मिल रही है तो खाना की जो nutrition से वो तो हमें मिली के नौ मिले क्योंकि आज की तरह पे खाने की nutrition कितने अच्छी मिलती है वो आप भी जानते हो लेकिन उसके अंदर हुए negativity और air हो जाती है किस के गर से कौन सा निस पर आया तो हमें यह सब चीजों को धान अखना चाहिए खाने के तौर पर दूसरा यह जो पत्ते है वो कोई ज्यादा महिंगे आते नहीं है उसको साफ करना बात अच्छा है तुरंट आप दो के उसके ओपर खाना कह सकते है लेकिन दोने से उसके nutrition value खतम नहीं हो जाती है वो अपने खाने को add करता है पैली बात दूसरी बात जब हम खाना खा लेते हैं तो उसको दो के वापस आप यूज कर सकते है अगर आपने यूज़ नहीं करना है तो उस पत्ते को आपने क्या करना है फिक देना है तो जब आप उसको फिक देते हैं तो वो जमीन के अंडर वापस एक पत्ता है जमीन में जाता है खात बन जाता है और reproduction of trees में काम आ जाता है तो ये भी एक nature के लिए बड़ी बाद हमारे लिए होती है तो इसकी value इस तरह से आज के दोर में अगर बेडाते हैं और मैं आपको खुशी की दाद बताए तो तो महंद्र आपने बाद में है आनन महंद्र जी ने उन्हें में अपने कैंटीन के अंदर इसको रज़े थाली के तौर पे उसको चलाया है अभी तो इनके लिए भी मैं दमेराद करता हूँ तो इस तरह से आप अपने जीवन में grow को ठीक करने के लिए इसी समझ रखते है और उसका जो valuation product है उसको आप समझते हैं और उसको इसमेर रोज़ा ना करता है तो आपके सारी value जो है वो अतने आप बढ़ जाती है और जाय बढ़ जाती है उसका valuation आपकी जीवन में बढ़ जाता है तो बैर नहीं क्यान वर्टेक वीडियो रहा आप सब खेलिए और हम सब ने सीखा कि भाई खेले के पत्ते पे क्यों खाना चीए आच्चार जी ने ये बता है कि भाई मिट्टी के बरतर में पेज़े में लोग खाना काते थे आज भी हमारे मिट्टी के अंदर वो गुन है कि यदि हम उसे अपनी श्रेवी पर लगाए जैसे काली मिट्टी और लाज मिट्टी वज़र जो होता है कुछ चीजे मिलाकर लोग कुष्ट रोग तग सवाप्त करवा देता है तो आप सबसे उमीद यही है कि आप भी घिले के पत्ते पे खाये प्राशिन प्रंपरा को यदि हम ही वापस लेके आते हैं तो हमारे हेल्थ और वेल्थ और नीचे से भी कनेक्ट है दोनों के लिए चाह हो गया और जमीन से जुड़ी ही चीज़े हैं जमीन हमेशा कुछ नों कुछ हमें देती है तो दन्यवाद आप सबको हमारे चैनल ते स्वागत है आप हमारे चैनल ते सबस्क्राइब करें और अपनी कमेंट देशें